जिस पुलिस चौकी क्षेत्र में रहने वाले दो लोगों की नृशंस हत्या हो जाती है, वह पुलिस चौकी अपना मुख्य गेट बंद कर लोगों की सुरक्षा के लिए योजना अंदर बनाता है। समझ से परे है। यदि कोई मीटिंग भी चल रही हो तो कम से कम एक कमरे को बंद किया जा सकता है, किन्तु जब किसी पुलिस चौकी का मुख्य गेट ही बंद कर दिया जाए तो फिर फरियादी कहां जाए। आप वीडियो देख रहे हैं, मणिपुर पुलिस चौकी बंद है, कभी खुलता भी है या नहीं इस पर हम सवाल नहीं कर रहे हैं, किन्तु फरियादी की फरियाद सुनने के बजाय यह बंद क्यों है, यह सवाल बड़ा है और अपनी स्थिति पुलिस को स्पष्ट करनी चाहिए। खैर छोड़िए, इस पर फिर बात करेंगे। आज की बड़ी घटना की ओर रुख करते हैं। sarguja जिले में एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है, जहां पति पत्नी को मौत के घाट उतारते हुए डेढ़ साल के मासूम को दरिंदे ने नहीं बख्शा। माता पिता की मौत के बाद गंभीर रूप से घायल मासूम का इलाज मेडिकल कॉलेज अस्पताल में चलने के पश्चात रायपुर के लिए रेफर कर दिया गया है। दरअसल आज ambikapur की मणिपुर चौकी क्षेत्र अंतर्गत आने वाले ग्राम थोर लब्जी में एक व्यक्ति की हत्या की जानकारी मणिपुर पुलिस को मिली। सूचना मिलते ही मणिपुर पुलिस व पुलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुंचे, जहां पुलिस को एक व्यक्ति आशाराम यादव की लाश घर में मिली। वहीं उसका डेढ़ साल का मासूम भी गंभीर अवस्था में घायल पड़ा हुआ था। घटना के बाद से ही मासूम की मां लापता थी। पुलिस इधर उधर जांच ही कर रही थी, तभी अचानक सूचना मिली कि ambikapur से पचास किलोमीटर दूर उदयपुर के जंगलों में अर्धनग्न अवस्था में फांसी पर झूलता एक महिला का शव मिला है, जिसके बाद पुलिस की जांच शुरू हुई तो पता चला कि ambikapur के ग्राम थोर लब्जी निवासी मृतक आशा की पत्नी उर्मिला है।
आज सुबह थौर गांव मणिपुर चौकी अंतर्गत आशाराम यादव, इनकी अपने घर में जो है बॉडी मृतक रूप में मिलने की सूचना प्राप्त हुई है। उसी के बाद में एक दूसरी खबर प्राप्त हुई थी जो उदयपुर थाना अंतर्गत जंगल में उर्मिला यादव एक महिला की बॉडी मिली थी और इनिशियल इन्वेस्टिगेशन में सामने आ रहा है ये दोनों पति पत्नी थे, जिसमें एक बॉडी हमें थौर गांव में और एक उदयपुर थाना अंतर्गत जंगल क्षेत्र में प्राप्त हुई है। आ, मामले की गंभीरता को देखते हुए इसमें विशेष टीम गठित की गई है और तमाम एंगल्स जो हैं प्रोब करके इसमें अग्रिम विवेचना की जा रही है।
मैम, इसमें एक बच्चा भी आ, सामने आ रहा है, डेढ़ साल का बच्चा है जो भर्ती है।
आ, ये जो मृतक हैं दोनों, उनका एक छोटा बच्चा है जो अभी आ, जो है गंभीर रूप से घायल है और अभी वो उसका ट्रीटमेंट अग्रिम हो रहा है।
वहीं पुलिस पूरे मामले में जांच पे जुट गई है। हालांकि हत्या की वजह क्या है अब तक स्पष्ट नहीं हो सका है, मगर पुलिस के सामने एक चुनौती देखने को मिल रही है कि जहां ग्राम थोर लब्जी पति की हत्या और मासूम को घायल करने के बाद महिला की लाश ambikapur से पचास किलोमीटर दूर जंगलों में फांसी पर मिली। यह पूरी घटना संदेहास्पद है।
घटना तो देखो यार, होने के लिए तो उस टाइम कुछ नहीं हुआ था। हम लोग रात को आए घर शाम को छः बजे। उसके बाद खाना वाना भाई खाए हम लोग सभी लोग बैठ के। उसके बाद हम लोग फिर मैं चल गए सोने, और फिर नानी लोग भी आ गए रूम साइड सोने के लिए। बाकी सब लोग अपने अपने जगह मतलब सोने के लिए चल गए। तो हम लोग फिर सुबह उठे साढ़े चार बजे टाइप से, देखे मतलब दरवाज़ा तो बंद था हम लोग वाला।
हम्म। किसका? हाँ।
तो हम लोग को नानी एकदम गुस्सा है, काहे बंद थी, हम लोग का दरवाज़ा खोलो खोलो इस टाइप से मतलब बोल रहे थे। तो आधा घंटा बाद हम लोग दरवाज़ा को मतलब तोड़ दिए, मतलब घींच के एकदम मतलब खोल ही गया, घींचे बहुत घींचे ना कि काहे नहीं खोल रहे हैं, क्या हो गया।
हाँ, तो फिर तोड़े। हम्म। हम्म।
जाके देखे तो फिर वही दरवाज़ा भी खुला था, बिहार वाला भी, गाड़ी भी गायब था घर से।
हम्म। ग- कौन सी गाड़ी गायब थी?
टू ट्वेंटी बाइक था पल्सर, गायब था, मामा का ही था।
अच्छा, वो गायब था। वो किसकी बाइक थी? अच्छा, तो फिर उसके बाद कैसे कैसे हुआ?
तो बस उसके बाद देखे तो थोड़ा सा मामा रूम में वही मारे थे उसको, तो ब्लड उलड उसका गिरा था इधर उधर, घबरा गए हम लोग देख के थोड़ा सा।
हम्म।
उसके बाद मैं गया फिर गांव लोग को थोड़ा सा बुलाया, जगाया उन लोग को कि का हो गया, का कि हम लोग भी घबरा गए थे ना उस टाइम देख के ऐसा।
हम्म।
बुलाए उलाए फिर एम्बुलेंस को फ़ोन किए, फिर वही एडमिट वेडमिट किए वहाँ।
हम्म।
बस इतना ही बात।
क्या चीज़ से मारे थे?
घर आने के लिए वहाँ पर एक सील लोढ़ा था, हाँ एक ठो इतना बड़ा था, कुछ इतना मोटा लकड़ी लकड़ी।
फिर लोड़ा से मारे। रात घर में कल रात घटना के दौरान कितने लोग होंगे?
घटना के दौरान बोल तो रहा हूँ तीन लोग हम लोग अलग थे रूम में एक साइड, और बाकी उन लोग मामी या मामा और उसके बच्चा।
हाँ। शोरगुल हुआ था क्या रात में?
हाँ
शोरगुल हुआ था, आवाज आई थी?
आवाज़ तो नहीं आया था यार, शोर गुल नहीं हुआ था, आवाज़ वाज नहीं आया।
तो क्या अभी जानकारी मिली आपको, किसके किसकी मौत हो गई है और क्या हुआ है?
हाँ
अभी किसकी किसकी मौत हो गई, क्या जानकारी है आपको?
जानकारी तो उतना नहीं है सर अभी,
अच्छा, मैं पूछ रहा हूँ, रात में मामा मामी का किसी का विवाद खाना खाने से पहले?
नहीं बिल्कुल नहीं।
मृतक आशाराम यादव रामानुजगंज के पॉलिटेक्निक कॉलेज में प्यून के पद पर कार्यरत था। मृतक दंपति के परिजनों ने बताया कि बीती रात खाना पीना खाकर सपरिवार सो रहे थे। घर पर दंपति की वृद्ध मां थी जो दूसरे कमरे में सो रही थी, जिसको कान से सुनाई कम देता है। भोर सुबह उठने पर मृतका की मां ने अपने कमरे का दरवाजा खोलना चाहा, किंतु दरवाजा नहीं खुला। इसके पश्चात काफी प्रयास से दरवाजा को तोड़ा गया। बेटे और बहू के कमरे में जब गई तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। कमरे के अंदर अपने जवान बेटे की खून से सनी लाश और नाती को घायल देख उसके होश उड़ गए। साथ ही बहू का कहीं पता नहीं चल रहा था।
पेशाब लागिस मोर नाती ला, मोर नाती उघारे बर कहे चल नानी पेशाब करे जाई कहिस, त मैं कहे चल दूरा ला खोल, त मोर नाती खोलिस त दूरा उघरबे नहीं करे। त मैं कहूँ कैसे नहीं उघरे रे, त कहे महू उघरबे नहीं करे। त चिकने हे छोटू बेटा उघार रे, मोर छोटू बेटा उघार, काबर हुरेक देहा रे, नहीं जाना था कि कोई हम मुतवा से मरत कोई हकवा से मरत, काबर हुरेक देहा। अब उघार भी नहीं करे। अब जाए के देखत ह तब बेटा ला मार के नेतरा बड़ ठेंगरी में ओला सुताइन है, नाती ला हुआ पलंग में, अब बहुरिया का पते नहीं।
अब बैंगरा भेला खोजत हूँ कि कौन बैंगरा में है कही के ना पते नहीं चलिस। सुनबे नहीं करो दाऊ दे कहत हो कान हो सुनबे नहीं करो कि कोजिन मुहे उहे कहीं गोइन देहिन कि कैसे कर के मारिन पते नहीं चली।
पुलिस पूरे मामले की जांच में जुट गई है और जल्दी ही मामले का खुलासा करने की बात कह रही है। हालांकि अभी तक हत्या की मुख्य वजह सामने नहीं आ पाई है। पुलिस इस मामले के हर पहलू पर जांच कर रही है।
आज सुबह सुबह मणिपुर चौकी अंतर्गत एक सूचना प्राप्त हुई थी कि ग्राम थोर के निवासी आसाराम हैं, वो उनको जो घर में किसी हथियार से उसे वार हुआ है, वो हॉस्पिटलाइज किए गए हैं। ऐसी सूचना प्राप्त होने पर तत्काल हमारी जो टीम है हॉस्पिटल गई, जहां पर उन्हें डेथ घोषित कर दिया गया। उसके पश्चात घटना स्थल जो गाँव ग्राम थोर है वहां पर गए। वहां पर अभी डॉग स्क्वाड, एफ एस एल और सभी जो जिला की विशेष टीम है वो आ चुकी है और इसमें एक स्पेशल टीम लगी हुई है। वरिष्ठ अधिकारियों के मार्गदर्शन में लगातार पता तलाश की जा रही है। इस बीच उदयपुर थाना अंतर्गत भी एक सूचना प्राप्त हुई कि वहाँ पर एक बॉडी मिली है जो उदयपुर के पास गांव के जंगल में बीस से पच्चीस किलोमीटर दूर थाने से वो महिला की बॉडी प्राप्त हुई है। और बाद में यह पता चला कि जो मृतक आशाराम यादव है उसी की पत्नी उर्मिला यादव की उक्त बॉडी वहाँ पर मिली है और दोनों एक ही परिवार के थे। और इस पर अभी हमारी पूरी टीम लगी हुई है और इसमें हम लगातार पता तलाश कर रहे हैं कि एक मामला कैसे हुआ है, क्या है, इसमें विवेचना की जा रही है और जल्द ही इसमें हम खुलासा करेंगे।
सर, बच्चे पर भी जानलेवा हमला किया गया।
जी हाँ, बच्चे पर भी हमला हुआ है और वो अभी हॉस्पिटलाइज्ड है, उसकी डॉक्टर केयर कर रहे हैं। और अभी
वार आ, किस चीज़ से वार किया गया था?
वा, वार जो है संभवतः किसी ठोस हथियार से वार किया गया है, जिस पर अभी सभी, चूँकि ये प्रारंभिक स्टेज है तो इसमें अभी कुछ भी कहना उचित नहीं होगा। अभी हम इसमें विवेचना कर रहे हैं, जल्दी हम इसमें खुलासा करें।
वारदात के दौरान सर घर में कौन कौन मौजूद थे?
ये सभी विवेचना का पार्ट है। अभी विवेचना उपरांत ही हम आपको ये सब बता पाएंगे। अभी ये विवेचना का पार्ट है।